हाई फ्रेंट्स वेलकम तो देश्क देवा इंग्लिश स्पकन क्लास फ्रेंट्स अभी हम नरेशन पढ़ा रहे हैं एक वीडियो में डाल चुका हूं मिस पार्ट वन हो चुका है आज पार्ट टू में मैं आपको चेंज अप देश बता रहा हूं पहले पार्ट में मैंने आप पर्शन चेंज करने में कभी भी कन्फूज नहीं होंगे अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो लिंक में हमने वीडियो दे रखा है आप वहां से जाकर दे सकते हैं या आप आई बटन पर भी जाकर क्लिक करके वह वीडियो देख सकते हैं तो आज हम सिखने व ट्रेशन किया उसके रूर्स से ऍसका अब हुगे इसको नोड़ बूक में नोट कर लेना लिकन यह ज़रूरिया इसलिए आप अच्छी तरह से ध्यान से उसको देखना। ।क ઽ直ેન્ડેનેનો પાબઍડ થેનેને ,અસેનેને grote જબંટે incapazાંપ हહલીને . ક૫યને વર્ડેનેને અએને અકી ??? प्रफेक्ट में चैंज करते हैं अब आगे हम देखते हैं कि अगर रिपोटेड इस्पीच में सिंपल पास्ट यान की पास्ट अदफिनिट एंस हो तो उसको हम पास्ट परफेक्ट में चैंज करते हैं Past Continuous हो, तो Past Perfect Continuous में चेंज करते हैं Past Perfect हो, तो No Chance Past Perfect Continuous है तो No Chance Ok friends हम चेंज नहीं करते हैं और आगे है अगर Shall and Will हो तो उसको हम Should या Would में बदलते हैं Can को Could में Me को Might में Me-ish are को Was-WAR में Have-Has को Head में was, were को had been में, had को had had में, या सिर्फ had में, और could अगर हो, could हो, would हो, might हो, तो इसमें हम change नहीं करते हैं. तो अभी आपने screen पर देखा होगा, कि क्या रहने पर, और कि reported speech में, कौन सा tense रहने पर हम उसको किस में बदलते हैं, हम sentence बनाते हुए समझते जाएंगे, तो आपको और अच्छी तरह से समझ में आएगा, देखिए, narration part 2, change of the tenses, Rahul said to me, आप इतना याद रखना, कि इसका tense I have stolen my pen, तुमने मेरी pen चुड़ाई है, तो इसको हम अब change करता है, indirect में, Rahul told me, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, कि state के बाद अगर object है, कि to me, to him, तो यहाँ पर state के बतले में told हो जाता है, उसके बाद that, that के बाद inverted का माहा हड जाएगा, फिर you, you change of the person में आपने सिख तो यहाँ था, कि जब second person यहाँ पर हो, you second person है, तो object के हिसा आप से चंज होता है, object इसमें me है, मतलब I, I, और यहाँ पर कौन सा tense है, you have stolen my pen, present perfect tense है, तो present, जितना यह present अगर होगा इदर तो वो past हो जाएगा, यानि कि past perfect हो जाएगा, तो past perfect हो जाएगा, तो past perfect हो जाएगा, जाएगा, his pen, I had stolen his pen, यहाँ पर my pen, कौन बोल रहा है, राहुल बोल रहा है, तो राहुल कि नहीं, his हो जाएगा, ओके फ्रेंट्स, दूसरा है, he said to me, I will go to Mumbai tomorrow, तो जाएगा, he told me that I will, यहाँ पर first person है, जब भी first person है, तो subject के हिसाब से change होता है, ओके फ्रेंट्स, तो हो जाएगा, he will का क्या होता है, would होता है, he would go to Mumbai tomorrow, tomorrow है, तो tomorrow के लिए हम next day करते है, they said to us, you can win the match, तो they told us that, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, they said to us, उन्होंने हम लोगों से कहा, you can win the match, आप लोग match जीत सकते हैं, that, तो you किसके लिए है, you second person है, तो यह object के हिसाब से, हमेशा ध्यान रखना, second person है, तो object के हिसाब से, first person है, तो subject के हिसाब से, और third person है, तो no change, okay friends, तो you किसके लिए, us के लिए, तो we हो जायागा, we can का हो जाता है, could, we could win the match, okay friends, इस तरह से हम tense change करते हैं, हम और भी बहुत सारा sentences लेंगे, और उस पे नजर डालते चलेंगे, आप अच्छी तरह से देखना, वीडियो को पूरा देखना, मैं वादा करता हूँ, कि वीडियो के अंत तक, आपको कोई भी confusion बाकी नहीं रह जाएगा, tense को change करने में, बहुत ही easily आप tense को change कर सकेंगे, indirect बनाते वक्त, okay friends, तो अभी हम और भी sentence बनाते हुए समझते जाते हैं, He said, I have no pen, इसका indirect बनाएंगे, He said that he had no pen, has have का head हो जाता है, Shita said, I have seen him, Shita ने कहा, मैंने उसे देखा है, Shita said that she had seen him, यहाँ पर I have seen him, direct speech में है, means present perfectness है, इसलिए present perfect रहता है, तो past perfect में बदल जाता है, Okay friends, so Shita said that she had seen him, He said to me, I am your friend, उसने मुझसे कहा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, He told me, जब इस said के बाद object आता है, तो said बदल के told में हो जाता है, अगर object नहीं आएगा, तो said का said ही रहेगा, Okay friends, तो he said to me है, तो यहाँ पर हो जाएगा, He told me that he was my friend, यहाँ पर उपर direct में आपने देखा कि I am your friend लिखा है, I मतलब first person subject के हिसाब से change होगा, तो ही हो जाएगा, इसमें subject ही है, तो ही हो जाएगा, फिर यहाँ पर aim है, तो is our aim का was वर में हो जाता है, तो he के साथ was लगता है, तो he was my friend, Okay friends, The boys said, We are going to school, The boys said that they were going to school, He said, I shall go, He said that he would go, जब भी direct में reported speech अगर shell will होता है, तो indirect में उसका उड़ हो जाता है, Sita said, I can swim, Sita said that she could swim, जब भी can रहता है, reported speech में direct में, तो indirect मनाते वक, can का could हो जाता है, They said, We have to go, They said that they had to go, He said to me, I am going to you, He told me that he was going to me, He said I went there, He said that he had gone there, Ram said to me, I helped you, Ram told me that he had helped me, यहाँ पर जो direct speech में reported speech है, वो past and definite है, I helped you, इन direct speech में, past and definite को हम, past perfect tense में बदल देते हैं, तो यह राम टोल्ड मी दाट, he had helped me, तो इन examples के द्वारा आपको अच्छी तरह से समझ में आगया होगा, कि tense को हम कैसे change करते हैं, मैंने जो चार दिखाया change of tense का screen पर, उसका आप screenshot ले लेना, उसको अच्छे से याद कर लेना, कि किस tense के रहने पर क्या change करते हैं, या आप simply समझ जाए कि जब भी reported speech, present tense में होगा, तो present का जो past आता है, जैसे present definite का past definite, present continuous का past continuous, present perfect का past perfect, present perfect continuous का past perfect continuous, यह तो simple है, यह तो याद रहेगा, उसके बाद जो past definite रहेगा, तो past perfect, past continuous रहेगा, तो past perfect continuous, और अगर past perfect या past perfect continuous हो तो इसमें कोई change नहीं होता है simple है उप्रेंट्स उम्मीद करता हो कि आपको अच्छी तरह से समझ माया होगा और वीडियो अच्छा लगने पर like किया किजे comment किया किजे और अपने किसी एक friend को share भी कर दिया किजे और अभी तक अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहें कि आऊगा तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आ कि रूट करके आलन को नोटेफिकेशन को ऑल कर दीज當 ताकि हमारे हार वीडियो का नोट्रिफेकेशन आपको मिलता रहा है और आप घर बेठें इंग्लिश सिखते रहा है तो अब तक हमारा वीडियो दखने के लिए थांक्स थांक्स अलोट और धनेवाद अगर आप शुरू से इंग्लिश सिखना चाहते हैं तो आप हमारे चानल पर जाएए हमारे चानल पर जाने के बाद चानल के प्ले लिस्ट में जाएए उपर आपको प्ले लिस्ट लिखाने ज़र आएगा उस पर आप क्लिक किजिए प्ले लिस्ट पर क्लिक करने के बाद सारे प्ले लिस्ट खुल जाएंगे और सबसे जो उपर वाला प्लेलिस्ट है English Practice Classes आप उस पर क्लिक कीजे उस पर क्लिक करने के बाद आपके सारे वीडियो जा जाएंगे और इन सारे वीडियो को आप उपर से शुरू करना देखना और एकके करके देखना